नमस्कार मित्रो उँँ स्निहल एम पटेल आई टी ऐ मेसाना थी आपनी तरफ आजे लेक्चर लेवा आविरे वह चुँँँँँँँँ आपड़ू टोपिक छे पावर इलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट्स जे आपड़ू इलेक्ट्रोनिक्स नो एक बहुच इंपोर्टेंट भाग छे बेजिकली जे आपड़े वाद करिये छे के इलेक्ट्रोनिक्स अत्यारे दरेक जग्याए वप्राई रहू छे उप्योग दरेक वस्तुमा दरेक जग्याए थाई रहू छे तो इटला माटे इले वाम ख्या निधिने आनिए संट्व और DO पण्याची हीन। & Havenoa,onyland െ െય,െ ൉દ্તોકી െંગીપ્તાહં െ łે And there are roughly 1 means power पावर इलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट्स उप्योग मा लेभामा आवया छे तो आजनों आपनों टोपिक छे पावर इलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट्स जेमा आपने बेजिकली आ चार कॉंपोनेंट्स वीशे आपने चर्चा करवानी छे SCR, DiAC, TriAC अने UJT Actually, Power Electronics Devices नो बहुँवज बहुळो वर्ग चे जेमा घणा बदा अलग-अलग प्रकारना कॉंपोनेंट्स आवेला चे जेमा आपने Simple Electronics Circuits मा, Diode, Transistor, MOSFET, LEDs घणा बदा अलग-अलग प्रकारना कॉंपोनेंट्स यूज करिये चे तो एज़ रितना पावर एलेक्ट्रोनिक्स मां आपड़े आवा अलग अलग भीचा components नो use करिये चे जेम चे SCRDAC, TRIKE, UJT, Power, BJT, Power, MOSFET, SCS, विगेरे तो आब दा components नो आपड़े जरूर केम पड़े चे सौथी पहलो प्रश्न ए था चे आपणे जन्रली जारे वाद करिये छे के इलेक्रोनिक सिस्टम्स मां आपणे जारे जही है मॉस्ट ओफ इलेक्रोनिक सिस्टम्स आपणे हाथ वगी वापर ये छे जमके मोबाईल चे टीवी छे आपणे आजू-बाजू LED लाइट्स चे आते तो बद्धी वस्टू आपणे जोई है चे के लोव वोल्टेज पर लोव पावर पर चालती होए चे इलेक्रोनिक सर्कीट इलेक्रोनिक कॉंपोनेंट्स नूज उद्भव एटला माटे थायो तो यहनी शोधज एटला माटे थाये लि पर चालती के मोटा मोटा इसे सर्कीट्री ओंपोनेंट्स नूज पर चालती होए यह उच्छा वोल्टेज पर उच्छी जग्या माँ समाही जाये उच्छा पावर थी काम करें अने इटले वस्तो वधारे वधारे कॉम्पैक्ट थाई शक्ये अने इना थी वदू एक उच्छा पावर थी चाले इटले के जे बसो त्रीस वोल्ट ने वा हाई वोल्टेज सप्लाईज पावर सप्लाईज नी जरूर पड़े छे जमके आपने नॉर्मल ट्यूब अने लो पावर पण लो पावर ऊपर चाले चे जिस्टम लेके ओच्छा वोल्टेज अने बहज ओचा करंट उपर एक काम करी शक्ये चे तो आनी एक लिमिटेशन एपण थाई जाए चे के जारे आपडे मोटी सर्किट चलावाणी होई मोटी सिस्टम चलावाणी होई जम और आउवियस्ली इलेक्तरिकल सिस्टम्स चें के मिकानिकल सिस्टम्स चें छी एह हाई वोल्टेज पर चालती होई छें तो आभी सिस्टम ने आपड़े कंट्रोल ज़्यारे करवानी छें automation क्या रहे थाए जारे ए शिस्टम ने आपड़े automatically control करी शक्ये छे आखे-ाखी फैक्टरी माँ assembly line छे suppose कोका लोगल नी एक बॉटल अज समझी लो दमें तो यहनी काचनी बॉटल बनवा थी लईने अनि अंदर कोक भरावा पर धाकड़ों फिटिंग थवा थी लेने प्रिंटिंग सवा सुधी क्या एक कोई मानस नी जरूर पड़ती न थी आखे-ाखी एक assembly line उपर चाले छे systematic रिते एक पची एक काम एमा थ्या करे छे अब बद्दू काम थाये छे मोटी मोटी मशीनरी थी जो मोटी मोटी मशीनरी ने काम करावू होए तो ए हाई वोल्टेज परज चालवानी एमा ए electronic circuit नो low voltage low power काम आवशे नई पड़ आपड़ी electronic circuits जे छे ए बेसिकली बद्दीच सर्कीट low power उपर काम करे छे एनु काराणे एक खास ए छे के electronic circuits जे छे एमा जी semiconductor devices काम करे छे ए सेमिकंड़क्टर डिवाइसिस नी बनावाटा जिवी होए छे के जे ने आपड़े low power उपर उप्योग मा लई शक्ये ए एने खास voltage नी जरूर ना पड़े औने वधारे ए करंट खाय पन नही पण semiconductor devices आपने एवी रितना बनावामाँभाई से एए 1200 वस्तु छे के जे conductor औने एंसुलेटर बन्ने नी जेम काम करी खेछे अन्फलेज आपने जे वी रिते आपने इछा थाए एक काम करावी सक्ये चाएँ आपने एने इंसुलेट पन कारावी सक्ये चे अपने अने कंडक्ट पण करावी शक्ये, मतलब कि यहननु resistance आपने वधारी के घटाडी शक्ये चे अने एटलेज गान आपने आपने डोपिंग सिस्टम चेंज बह मंदें अनि एना उपर थी ज बनावा मा आवे छे आ बदा पावर इलेक्ट्रोनिक कॉम्पोनेंट्स के जे आवी हाई वोल्टेज मशीनरी हाई पावर इक्विपमेंट ने चलावी शके अने इने उपर कंट्रोल मिलवी शके इतले पावर इलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट्स अत्वा पावर इलेक्ट्रोनिक डिवाइसेस एवा सेमिकंडक्टर डिवाइसेस छे जे स्पेसिफिकली हाई बोल्टेज हाई करंट पर काम करवा माटे बना वेला छे जनरली जो जोईशू तो आप बधा कॉंपोनेंट्स नो एक सिमिलर कॉंपोनेंट्स आपणे लो वोल्टेज लो पावर सिस्टम्स माँ इलेक्ट्रोनिक सिस्टम्स माँ आपणे जोई हो जा से जम के आपने आपने अगड़ SCR नी वाद करी शो तो SCR एक सिम्पल डायोड नी जम काम करे जोई पर थोड़ा गणा मोडिफिकेशन साथे के जितिकरी ने हाई वोल्टेज पर काम करी शके तो बीजी वस्तु ए छे के पावर इलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट्स ने आपने थाइरिस्टर फैमिली कॉंपोनेंट्स पण के भा मां आवे छे एक प्रकारनी सर्किट कॉंपोनेंट्स जे जेने आपने हाई वोल्टेज सर्किटरी ने कंट्रोल करवा माटे यूज करी शकीए छे तो आपने साथी पहला आपना साथी बेजिक कॉंपोनेंट्स नी जे व शौट मां आपड़े SCR कईये छे, एक चार लेयर डिवाइस छे, इटले केमां चार लेयर होये छे, जेमां आपड़े डायोड मां होये छे, बेय लेयर एक P अने एक N, ट्रांजिस्टर मां त्राण लेयर होये छे, NPN अथवा PNP, बराबर, एवी रितना, सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर SCR मां चार लेयर होये छे, PNPN, चार लेयर थवाने कारणे एना वच्चे त्राण जंक्षन बने छे, J1, J2 अने J3, अने आमां त्राण टर्मिनल होये छे, त्राण टर्मिनल सेमिकंड़क्टर डिवाइस छे, जेना त्राण टर्मिनल छे, एनोड, A तरीके दर्शावामा आवे छे, अने गेट, G तरीके दर्शावामा आवे छे, आ SCR नो सिंबोल छे, अने बेजिक सिंबोलिक कंस्ट्रक्षन छे, जे मैं कहिँ, के SCR चार लेयर नोडिवाइस छे, बराब, तो अमां चार लेयर आवे छे, PNPN, अने ए चारे लेयर, फोता नी लेयर जे छे, ए पैलू जंक्षन बनावे छे, JN, J1, बिजू, N अने त्रीजू, P, ए बनने बेगा था, इने एमनू जंक्षन बने छे, J2, अने त्रीजू छे, PN, जे छेला ब्या लेयर छे, एनू जंक्षन बने छे, J3, पैलू जे P टाइप माटीरियल छे, ए एनोड छे, एने आपड़े एनोड तरीके दर्शावामा आवे छे, अने छे छेल्लू टाइप माटीरियल छे, ए कैथोड छे, जे छेल्लू N टाइप माटीरियल छे, एने आपड़े कैथोड तरीके दर्शाव ये छे, कैथोड ने आपड़े के तरीके दर्शाव ये छे, 301 टर्मिनल यहां थाए छे G, एटले के gate, gate जे छे ए आपड़े J3 जंक्षन साथे संक्ड़ायलो छे, एले के J3 जंक्षन नी उपर जे P लेयर छे, एनी साथे आपड़े gate टर्मिनल कनेक्ट करवामा आवे छे जमणी बाजू जे छे, आएनों सिंबोल छे, SCR नो, अवे आ सिंबोल उपर थी, तमें जानी शको छो के SCR जे छे, ए डायोड नी बववज सिमिलर देखाई रहे छे, राइट, डायोड मा आपणे आरितना ज एनोड अने कैथोड होतु, एक ट्राइंगलल छे, जे P टाइप अने एक उभी लीटी चे, स्टेंडिंग बार, जे N टाइप मातीरियल दर्छा आवे छे, अने P टाइप मातीरियल ने अपड़े एनोड कही ए छे, आने N टाइप मातीरियल ने आपड़े कैथोड कही ए छे, पाण एज डायोड ने modify करी ने आपड़े एने क्यारे turn on करवू औने क्यारे turn off करवू ए दर्शाव set करवा माटे अन्या चार टर्मिनल नो डिवाईस बनावा मावे चे एचे P, N, P, N औने एमा एक वच्चे gate टर्मिनल लगाई देवा मावे चे जे control करे चे अने एने कैवाई चे gate Silicon Controlled Rectifier Silicon Controlled Rectifier आपणे जारे वाद करिये चे डायोड नी जारे आपणे वाद करिये डायोड नी साथे अपणे एनी सर्खा मनी खूबज वदारे करिये चे कार्ण के एनू काम जडायोड नी जेम करवानू होए चे सीवा एक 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 एक्स्ट्रा फीचर होई छे के एचे गेट कंट्रोल फीचर बराबर तो सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर मा डायोड साथे सु साम्यत आछे पहला एक वातनी चर्चा करिये तो डायोड ने आपड़ा साथी बेजिक जे आपड़े एप्लिकेशन जोईए छे बराबर डायोड नो बेजिक साथी बेजिक एप्लिकेशन आपड़े जोईए छे ए आपड़े रेक्टिफायर तरीके आपड़े एनो उप्योग करिये छे जयारे आपड़े वोल्टेज रे सप्लाई मां थी आपने कही रितना कॉंस्टंट DC आउटपुट मेडवी शकीये छे ए आपने रेक्टिफायर सरकीट नो उप्योग करीने जोयुँ छे तो रेक्टिफायर सरकीट मां सोथी बेजिक कॉंपोनेंट सोथी जरूरी कॉंपोनेंट सुर है छे ए छे पी एन डायोड जैने आपने बेजिक भाषा मां डायोड तरीके उडखिये छे तो आ डायोड जे छे एने आपने कंट्रोल करता नथी डायोड मां खाली बेज काम थाए छे एक छे फोरोड बायास अने बिजू छे रिवर्स बायास जैरे P टाइप माटिरियल ने आपने करवा देछे एनी सामे ज्यारे P टाइप माटिरियल ने नेगेटिव सप्लाय आप्यो होए अने N टाइप माटिरियल ने पॉजिटिव सप्लाय आप्यो होए तो पी एन जंक्शन डायोड जे छे आपनों रिवर्स बायास थाई जाए छे अने रिवर्स बायास कंडिशन मा ये करंट ने फ्लो थवा देतू नथी एटले जयरे आपणे एमा थी रेक्टिफायर बनाविये छे रेक्टिफायर मा आपणे हाफ फेव रेक्टिफायर नी जोवाद करिये तो खाली एमा एकज डायोड नो उप्योग करिये छे अने ऐ पोजिटिव साइकल हाव ये त्यारे ये डायोड फोरॉर बाया साई जाे जाए चे ने एमा धी करंट पपार थाहे छे full wave rectifier मा पंड आपने काम age करीए चे पंड एक नी जगया वे अथवा जारे center tap होई त्यारे अथवा चार डायोड जारे bridge rectifier होई त्यारे चार डायोड नो उपवयोग करी ने अपड़े load मा थी करंट नी direction फिक्स करी लई ये चे तो एमा पन एसी साइकल ने डिवाइड करवा मा आवे छे कि ज्यारे पॉजिटिव हाफ साइकल आवे त्यारे बे डायोड कंड़क करता होए बाकी ना बे डायोड रिवर्स बाइस्ते ने कंड़क न करता होए जी आरे negative half cycle आवे त्यारे एज बे डायोड reverse बाइस्ते ने बंद थे जाएचे ने जे बीजा बे डायोड हता एज फोरोड बाइस्ते ने करणड करवानू जालू करे छे तो डायोड नू सोथी प्रख्यात अने सोथी वधारे important application छे एचे rectifier आज ये आगढ़ पहला सेमिस्टर मा चर्चा करी थी वोल्टेज रेगुलेटर सरकिट जे बना वता था तेरे आपड़े 5 वोल्ड, 9 वोल्ड, 12 वोल्ड रेगुलेटेट पावर सप्लाइस बना वेला बराबर तो एमा आपड़े जे रे पावर डायोड चे अने ये हाई वोल्टेज पर काम करता न थी तो हाई वोल्टेज पर काम करवा माटे पावर डायोड तरीके एडवांस पावर एलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट आवे चे पड़ इन्या आपडे चर्चा करवानी छे SCR नी तो SCR नी खासियत सूचे ने एमा पी अन जंक्षे डायोड करदा जुदू सूचे तो हाई वोल्टेज हाई पावर सप्लाई सिस्टम्स जरे काम करती होई तरे एनो पावर कंट्रोल करवा जरूरी रहे चे पावर कंट्रोल करवा मां बैग वस्तू कंट्रोल करवा मां आवे चे एक छे आउटपुट वोल्टेज बिजू छे आउटपुट करवा मांटे एकलो डायोड सफीशेंट नथी रहतो आप बनने नूँ मिक्सर थाए चे आउटपुट पावर तरीके आउटपुट पावर ने कंट्रोल करवा मांटे एसी सिग्नल जे इन्पुट मां आपवा मां आवे चे एना भागला पाडवा मां आवे चे के जेथी अमुक भाग कपाई ने अमुक भागज आउटपुट मां आपणने मले कि जे थी करीने आउटपूट पावर आपणे मॉनिटर करी शक्की छे, कंट्रोल करी शक्की छे अने ए कंट्रोलिंग आपणने आपे छे SCR नूँ गेट टर्मिनल क्या जे साधा डायोड अथवा पावर डायोड नी सर्खामणी मा SCR आपणने एडिशनल फेसिलिटी आपए छे, कि जे थी करीने आपणे खाली डायोड ने फोरवर बायस के रिवर्स बायस न करता एने एक एडिशनली गेट कंट्रोलिंग आपी शक्की छे, कि जे थी करीने आपणने ए डायोड ने फोरवर बायस मा क्यारे आपडे turn on करवू छे ए आपडे control करी शक्किये छे तो आ वस्तु माटे एमा खास त्रण layer बनावा मा बे layer नी जग्याए बीजा बे layer extra add करवा मा आवे छे एले खाली एक P अने N टाइप material नी जग्याए चार बे P अने बे N material यूज करवा मा आवे छे अने एनोड अने कैथोड नी वच्चे gate टर्मिनल आपडे मुक्वा मा आवे छे अवे SCR काम कई रितना करे छे एनी आपडे चर्चा करिए SCR आम जो वाज इए तो नौर्मली एक डायोड नी जएमाच काम कर छे पण एमा गेट लेके एक फोरण बाइस थासे अथवा रिवर पण एक गेट टर्मिनल नी जो एड करेलों छे एना काराण इंए ट्रण ओप्रेटिंग मोड ज़ भने चै त्रॣ ओप्रेटिंग मोड छे ए ऐचे फोरवर्ड ब्लॉकिंग मोड फोरवरड कंडक्चन मोड अने रिवर्श ब्लॉकिंग મોડ ફારવડ બ્લોકીંગ મોડ સૂ છે સૌથી પેલા આપણે એના વીશે ચરચા કરીએ તો જો આપણે સાધુડ ડાયાડ સાધે કંપેર કરીએ કરીએ કે ડાયાડ ને આપણે ફોરઓડ બાયાસ કરે હોય ફોરઓડ બાયાસ ક્યાર ફોરઓડ બાયાસ ક્યારે થાય છે ડાયાઓડ ની જેમજ એનોડ ને પોજેટિવ વોલટેજ એ કંડક કરતું ની ફોરઓડ બાયાસ ભલે થાય છે પણ ફોરઓડ આ ફોરઓડ બાયાસ માં એસીયાર કરંટ ને ફ્લો થવા દેતુ ની એટલે કે ફોરઓડ બાયાસ થવા છતા ફોરઓડ બાયાસ થવા છતા એસીયાર આ કંડીશન માં કરંટ તુ નથી એનુ કારણ સું છે એનુ કારણ એ છે કે પઈં અને ચાર લેયાર છે અને ચાર લેયાર ના બલે એનોડને પી ટાઇપ મટિર્યાલ સાધે આપણે પોજેટિવ સપલાય આપ્યો કેથોડના એન ટાઇપ મટિર્યાલને આપણે કરંટ ને ફ્લોથવા દેતુ નથી તો ફારવડ બ્લોકીંગ મોડમાં કોજ ગેટ ટ્રિગર આપવામાં આપતો નથી આપવામાં આપતો નથી ગેટ ને કોઈ સપલાય આપવામાં આપતો નથી એનોડ ને પોજેટિવ સપલાય આપેલો છે બરાબર ફોરઓડ બાયાસ મોણમાં એએકેર ડાયોડ ની જેમ કંડક કંડક કરવુ જોઈએ પણ એના આપણે ગેટ થી થી કરંટ ફ્લોથ હતો નથી તો એમાં થી કરંટ ફ્લોથ કરાવા માટે આપણે શુકર હુકરું છે તો એને આપણે એનોડ ને આપણે મુકીજ દીએ છે એનોડ ને આપણે પોજેટિવ સ્લાય આપેલો છે કહેથોડ જે છે સપ્લાય આવ્યા પછી ગેટ ને આપણે એક સિગ્નલ આપીએ છે આ ગેટ જે સિગ્નલ છે એને આપણે પોજેટિવ એક થોડો એક પોજેટિવ પલ્સ આપવામાં આવે છે આ પોજેટિવ પલ્સ આપવામાં આવે ત્યારે એમાં એક ચારજ ક એ અંદર એક ચારજ નું જત્થો બેગો કરે છે અને એના લીધે જેટુ જંશોનુનું જે રીવસ બાયાસ્ડ સપ્પલા લાગે છે ગેટ ટ્રિગરણ્ટ ખૂબજ અન્યા ઇમ્પોટન્ટ છે અને ગેટ ટ્રિગરનું વોલટેજ કેટલો છે એના એને એક થોડ જેવ ઓરેટિંગ મોડ છે એના વિશે ચર્ચા કરી લઈએ અને એ છે રીવર્સ બ્લોકીંગ મોડ એટલે કરીએ છે સેમ એર ઇત્ની સીસ્ટમ હોએ છે રીવર્સ બ્યાસ જેરે ડાઓડ કરીએ છે ત્યારે એનોડ ને આપણે સાધે કનેક કરવામ હાવે છે અને કેથોડ ને પોજેટિવ ટરેવર્સ થવામ હાવે છે આના કારણે P ને ને ટાઇપમ ટિર્યલ ને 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 ટાઇપમ ટિર્યલ ને પોજેટિવ સપલાય મલે છે અને એના લાગ કારણે J1 અને J3 શપલાય મલે છે અને ને લાગ કારણે J1 અને J3 જજજાંંજ બંને જ રિવરસ બાયાસ થહઈ જજજે અને જજજજન રિવસ બાયાસ થવાને કારણે આમાં થી એનોડ થી નેગેટિવ તરફ ફ્લો થહો જોજે પરણે બંને જજ રિવસ બલોકીંગ મોડ મોડ પરણ ગેટ ને કોઈ ટ્રિગર આપવામાં આવતી નથી આવસ્તુનું ખાસ ધ્યાન રખવામાં આવે છે કે રિવસ બલોકીંગ મોડ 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 કોજ ગેટ આપવામાં આવતી નથી એમાં ટીગાર આપીએ પણ તો એ રિવસ મોડ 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 માં કંડક કંડક કરી શક્તું નથી અવે જોઈએ આપણે એસીયાં ની વીયાઈ કરક્તરિસ્ટિક એડલે કરંટિજ કરંટ કવ્વડ કરંટિજ કરંટિજ કરંટમ મોડ સીંપલ અજે કરંટિજ કરંટણફ કરંટપજ કરંટેજ કરંટજ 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 કરંગં કરંપણય थाई जाए छे त्यां सुधी आने आपड़े पोंचवा देवा माँ तो न थी फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड अने फॉरवर्ड कंडक्शन मोड आमा केरेक्टरिस्टिक माँ खास एना उपर चर्चा करी तो फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड अन्या नीचे नो भाग छे देतू न थी केम काराण के आपड़े हजी सुधी एने कोई गेट ट्रिगर आपएलो न थी जो ही साधू डायोड होए सिंपल डायोड तो सिधे सिधू फॉरवर्ड बायस मा आरीतना एक कंडक्ट करवा लाग छे पण यहां SCR छे जेने गेट थी ट्रिगरिंग कंट्रोल आपवो पड़े छे एटले ज्यारे आपड़े एने गेट ट्रिगर आपए छे त्यारे ए फॉरवर्ड बायस थाई जाए छे ब्लॉकिंग मा थी कंडक्शन मोड मा आवी जाए छे अने एना एक्रोस नूँ वोल्टेज एकडम लो थाई जाए छे अने एमा धी हाई करंट फ्लो थवाल आगया छे सीधे सीधो करंट एमा थी एनोर्टी कैथोर तरफ फ्लो थवाल आगया छे आपड़े gate trigger नो voltage किटलो आपयो छे एना उपर थी dependent हाई छे किटलो forward voltage पर एक कंडक्शन करवानू चालू करशे जो आपड़े low gate trigger आपये लो छे सपोज एक वोल्ट तो forward blocking voltage माई वदारे high voltage सुधी रह से आने पच्छी trigger थाशे एक जेम जेम आपड़े trigger voltage वदारे हाशे एटलू वेला एटले के एटला ओचा forward voltage पर SCR ट्रिगर थाई जाशे IG1, IG2, IG3 IG1, IG2, IG3 छे एजे चे पल्स नो current ट्रिगर पल्स जे आपड़े gate trigger पल्स आपयो छे एनो जे current लेवल छे एट current लेवल केटलो छे? पल्स करेंट केटलो छे? एना उपर थी एग डिसाइड थाई छे तो trigger पल्स नो current जेतलो हाई हर छे एटलो जल्दी ज फोरवर्ड ब्लोकिंग गोल्टेज मा थी एग फोरवर्ड कंड़क्शन मोड मा आवी जा छे जो एक त्रीजो मोड पॉइंट या ए रहे छे के जयारे कोई पन गेट ट्रिगर न आप पाम आवे अने continuously जो आपड़ेने फोरवर्ड वोल्टेज वधारे नमाए वधारे आपता जीए मतलब के फोरवर्ड वोल्टेज आपड़े वधारता जीए तो एक पॉइंट एवो आवे छे एटले के फोरवर्ड ब्रेक ओवर वोल्टेज जैने आपड़े वी बी ओ कहिए छे वी बी ओ एटले के फोरवर्ड ब्रेक ओवर वोल्टेज ए एवो वोल्टेज चे ए फोरवर्ड वोल्टेज नी लिमिट छे एना थी वधारे जो वोल् थाई जाए छे कि अन्या एन्या J2 अन्या J3 जंशन नी आसपास एयले कि आपी टाइप मटेरियल नी आसपास बनने साइड एटलो यह चार्ज भेगो थाई जाए छे अने ए चार्ज नो जत्तो इटलो बदो भेगो थाई जाए छे कि अंदर ना वच्चे ना जे टू जंक्षन अने जे त्री जंक्षन ना जे रिवस भाईस थाला जंक्षन छे यह चार्ज भेगो थाई जाए छे कि अजे जंक्षन ने पोता नी जातेज करी जाए जाए छे अने पोता नी जातेज एने ट्रीगर करी जाए छे इसले के gate trigger आपया वगर अज ए forward bias थाई जाए छे अने forward bias एक वाज थाया पची ए एज mode मा रहे छे ए conducting mode मा ज रहे छे अने short थाई जवाने कारणे forward bias मिन्स short तो short थाई जवाने कारणे एमाधी high current flow थाई जाई छे अने एक्रोस ये voltage छे ए लो थाई जाई छे ये एनू जे minimal resistance छे एना resistance प्रमाणे एनो current जे छे इटलो ए voltage drop एमाँ थसे उम्स लो प्रमाणे हवे आने पाचू conduction mode मा थी blocking mode मा क्या रहे आवे तो SCR एनी जाते बंद नथी थाई जटू SCR ने बंद करवू होए तो gate trigger आपवा मा नथी आओ तो gate trigger सपोज आपने positive gate trigger आपिये छे अने trigger on थाई जाए छे तो ए प्रमाणे जो negative trigger आपिये तो gate turn off करी दे एवू नथी बनी शक्तू जो एक वखत ए forward conduction mode मा आवी गई हो SCR तो पची एने बंद करवा माटे एना across जे करण्ट जे छे ए holding current लेके IH level जे करण्ट छे एना करता low current सुधी एने लावी देवो पड़े एतले के एनो input जे supply आपड़े जे forward बायस माटे जे supply आपियो छे ए आपड़े drop down करवो पड़े एने अपड़े low करी देए औने resistance वधारी देए तो IH एटले के holding current करता नीचे एनो current थाई जाए औने SCR फरी पाछो blocking mode मा आवी जाए बी जेवो पॉइंट ए थाई शके के power supply नी जे direction छे ए reverse थाई जाए मलब के आपड़े एने reverse बायस करी देए SCR ने एनोर ने negative अने cathode ने positive तो पंड़े SCR reverse blocking mode मा आवी शके छे अन्या एक वस्तू छे IL, IL लेवल जे छे ए लैचिंग करंट छे आ लैचिंग करंट एटले के SCR ने current limit करी राखे छे forward bias mode मा जैरे एक वकत कंड़क करवानू शरू करी दे पछी एने ए मिनिमम एटलो current आउटपूट मा आपेज छे हवे आपणे बिजा पावर electronic components फिशे चर्चा करी शूँ SCR ए सोथी basic power electronic components छे जेम आपणे थाईरिस्टर फेमिली ना components जेम आपणे वाद करी SCR triac diet का बद्दा थाईरिस्टर families केवाई छे SCR ने सोथी basic थाईरिस्टर केवाम आवे से नॉर्मल जयारे electronic components नी आपणे चर्चा करिये शिये त्यारे आपणे MA, diode, LED, transistor, MOSFET, field effect transistor, FET यो अलग-अलग components आपणा basic analog ने digital electronics मा हुआ छे तो सेम एर इतना power electronics मा पण अलग-अलग components बनावेला हुए छे के जेथी करीने ए अलग-अलग उप्योग मा अपणे यहने लई शक्ये तो SCR नू बिजू एक वर्जन जे छे एछे ट्रायक, ट्रायक एटले ट्रायोड फोर अल्टरनेटिंग करंट जैरे electronics नी शोथ थाई पन सेमिकंड़क्टर डिवाइसीस नता बनावा मा आवता त्यारे शरू अत्मा आ डायोड छे, यहने डायक छे, ट्रायक छे आ बदा गैस ट्यूब टाइप ना मटी कॉंपोनेंट्स तरीके बनावा मा आवता आता जे हाई बोल्टेज पर काम करता आता तो पावर एलेक्ट्रोनिक्स ना जेरे कॉंपोनेंट बनावा मा आवया तो एना सिमिलर सेमिकंडक्टर डिवाइसीज जे ओची जग्या रोके पन एवाज काम करी शके ए प्रकारना कॉंपोनेंट्स बनावा मा आवया छे तो ट्रायोड नो सेमिकंडक्टर पारिया चे एछे ट्रायक ट्रायक जे छे ए ट्रायोड फॉर अल्टरनेटिंग करेंट नूँ शॉर्ट फॉर्म छे TRI for ट्रायोड अने AC एटले के अल्टरनेटिंग करेंट TRI AC ट्रायक ट्रायक छे ए त्रांट टर्मिनल डिवाइस छे जे सेमिकंडक्टर स्विचिंग मां उप्योग मां लेवा मां आवे छे बीजी वस्तु जे छे SCR जारे आपने वाद करिये तो SCR एकज डिरेक्शन मां करेंट ने कंडक्ट थवा दे छे एनोड थी कैथोड तरफ रिवस बाइस जारे था एटले के कैथोड थी एनोड तरफ एक करेंट ने कंडक्ट थवा दे तू नथी तो एनी सामें ट्राइक जे छे ए बाइ डिरेक्शनल डिवाइस छे एले के बनने तरफ करेंट ने फ्लो थवा दे छे अवे आना तरण टर्मिनल काया छे SCR नी जे मज आम तो एनोड कैथोड अने गेट तरण टर्मिनल थाए पण ट्राइक जे छे ए बे SCR नू कॉंबिनेशन छे एटले के जयारे आपड़े AC पावर कंट्रोल करता वहिए SCR नू नाम चे सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर अवे रेक्टिफायर मा आपड़े जयारे हाव फुल वेव रेक्टिफायर बनावता था द्यारे अपड़े एक थी वधारे डायोड बे अथवा चार डायोड नो उप्योग करता था कि जे थी करीने बनने हाफ साइकल नो अपड़े पावर आउटपुट लई शक्किये तो SCR नो उप्योग जयारे अपड़े इसे इम रेक्टिफायर तरीके करता होई ये त्यारे अपड़े एक SCR थी काम चलतू नथी आपड़े बे अथवा चार SCR नो उप्योग करवोज पड़े छे तो आवे रितना पावर कंट्रोल जयारे करवा नो होई तो सेम एर इतना SCR नी जग्या आपड़े ट्रायक नो उप्योग करी शक्किये छे कि जे बे SCR नो काम एक साथे करी शक्के छे एककच कॉंपोनेंट नी अंदर अवे ट्रायक जे छे एमा टोटल पांच लेयर आवे छे पन टर्मिनल एना त्रायक छे जनरली तो एने एनोड कैथोण ने गेट तरीके आपड़े गणी शक्किये छे पन एमा बे साइड थी एनोड ने कैथोड आवे एटला माटे एना टर्मिनल नाम MT1 अने MT2 तरीके दर्शावाम आवे छे एनोड सिंबोल जोओ तो आपणे ओड़खी जवाए छे के आ आनोड भाग पाड़ो तो एक बाजू थी याँ SCR लागे ने बीजी बाथू एक डायोड जेऊ लागे तो आए एज काम करा छे पड़ याँ बनने बाजू SCR छे अने एनोड गेट जे टर्मिनल छे एक कॉमन छे अना जे बेजिक त्राण लेयर छे ए वच्चे P1, N1 अने P2 लेयर छे अने पछी N2 लेयर जे छे ए MT1 तरीके टर्मिनल तरीके उप्योग मा लेवा मा आवाए छे P1 टाइप साइड नूँ जे मटीरियल छे एने साथे एक N4 लेयर नूँ डोपिंग करवा मा आवे छे अने ए डोपिंग नूँ लेयर जे छे एना अने P1 साथे जे कनेक्था ने टर्मिनल बने छे ए MT2 टर्मिनल तरीके दर्शावा मा आवे छे MT1 अने MT2 एटले के मेन टर्मिनल 1 अने मेन टर्मिनल 2 मेन टर्मिनल एटले के जे मा थी करंट फ्लो थवा नूँ छे अने गेट टर्मिनल एटले के जे आपडो कंट्रोलिंग टर्मिनल छे जे मा एन 3 दामनू एक N टाइप माटीरियल डोपिंग करी ने P2 नी वच्चे बैसाड़वा मा आवे छे आ दरेक लियर नूँ डोपिंग लेवल अलग-अलग होई छे अने एटला माटेज दरेक जंक्षन जे यह बने छे ये बद्धा जंक्षन नूँ बायसिंग अने forward biasing अथवा forward blocking अथवा reverse biasing अने reverse blocking level पाण अलग होय छे इतले ये junction ने breakdown करवा आपने अलग-अलग voltage अथवा अलग-अलग gate pulses आपी ने करी शक्किये छे येना working विशे चर्चा करिए तो triac ना 4 operating mode छे 4 triac operating mode जे छे ए छे current conduction नी direction कई छे इटले के current ने आपने कई direction माँ flow करवो छे एक वात आपने चोकस्ती जानिये छे के current always high voltage थी low voltage terminal तरफ flow थाए छे इटले के जो आपने MT1 टर्मिनल ने positive आपे हो इटले के higher voltage आपे हो अने MT2 टर्मिनल ने आपने negative अथवा lower voltage आपे हो तो current जेछे MT1 थी MT2 तरफ flow थाशे अने जो opposite हसे के MT2 टर्मिनल higher potential पर छे अने MT1 टर्मिनल जेछे lower potential पर छे तो current जेछे MT2 थी MT1 माँ flow थाशे बनने केस माँ gate trigger आपने क्यारे अने केवी रितना आपे छे एना उपर थी पन एना mode नकी थाए छे एटले पहला ब्या mode जेछे एमा MT2 टर्मिनल ने MT1 ना सापेक्ष माँ positive राखवा माँ आवे छे एटले के MT2 टर्मिनल जेछे याँ उपर नो टर्मिनल एने आपने positive राखिये छे अने MT1 जेछे एने आपने negative supply आपे हो छे अने गेट जे ट्रिगर छे पहला mode माँ mode 1 जे छे एमा gate trigger आपने positive आपे छे with respect to MT1 बीजा mode माँ gate trigger जे छे एक gate नी polarity MT1 ना सापेक्ष मा negative छे लेके MT1 polarity ground होए अने MT2 positive होए तो gate जे पल्स जे छे इस second mode माँ negative आगा छे बन्ने mode नी फरी उलेक करी लेए पहलो mode जे छे MT2 ए MT1 ना सापेक्ष मा positive छे तथा gate नी polarity MT1 ना सापेक्ष मा positive छे लेके MT2 positive छे MT1 negative अथवा ground छे MT2 higher potential छे MT1 lower potential छे अने gate नी polarity MT1 ना सापेक्ष मा positive छे लेके gate जे छे MT1 करता higher potential नो एक चार्ज पल्स आपड़े अप ये छे सेकंड जे मोड छे MT2 ए MT1 ना सापेक्ष मा positive छे MT1 मोड वन नी जे तथा gate नी polarity MT1 ना सापेक्ष मा negative छे लेके जो MT2 positive छे MT1 ग्राउंड छे अने gate टर्मिला आपड़े negative पल्स आप ये छे त्रीजो मोड अने चोथो मोड मा MT1 अने MT2 नो जे पोलारीटी सप्लाई पोलारीटी छे आपड़े चेंज करिये छे लेके MT2 ए MT1 ना सापेक्ष मा negative छे MT2 नेगेटिव छे MT1 हाईर पोटेंचियल पर छे MT1 नो पॉजेटिव आपड़े MT1 ने आपड़े नेगेटिव टर्मिनल तरीके दर्शाविये छे आपड़े पॉजे बनने प्रकार मोग गेट पल्स आपी शक्किये छे थोड़ बोड जे आपड़े कईये छे एमा नेगेटिव ट्रिगर आपवामा आवे छे कोना सापेक्ष मा MT1 नाज सापेक्ष मा एडले के MT1 बले नेगेटिव छे MT1 पॉजेटिव छे अने MT2 नेगेटिव छे पड़े ए पॉजेटिव करता आपड़ गेट टर्मिनल नो जे वोल्टेज ए नेगेटिव छे अने फोर्थ मोड जेचे MT2 ए MT1 ना सापेक्ष मा पॉजेटिव आपड़े ए वी रिते पन अन्या आपड़े गेट ट्रिगर आपड़े चे या ने गेट नी पोलारीटी पॉजेटिव राखा मा आवे छे विद रिस्पेक्ट टू MT1 MT1 ना सापेक्ष मा आ चार मोड थाया ओपरेटिंग मोड कि आपड़े एनोड थी क्या थोड एले कि जे MT2 ने MT1 टर्मिनल चे आपड़े पावर सप्लाई कोणे पॉजेटिव आपए छे ने कोणे ने ने गेट टर्मिनल नोच पल्स आपए छे ये पॉजेटिव आपए छे के नेगेटिव अवे चारे कंडिशन माँ कही रीतना काम करिये छे एना विशे जोईली तो फ़र्स्ट मोड जोईए जारे MT1 जे चे पॉजेटिव छे अने MT1 आपड़े नेगेटिव राखे लो चे अने गेट टर्मिनल गेट नी पोलारीटी MT1 ना सापेक्षमा पॉजेटिव छे गेट जे चे गेट अने MT1 नी वच्चे आपड़े एक बैटरी एवी रीतना लगाविये छे एक पल्स एवी रीतना आपड़े छे के गेट पॉजेटिव रहे अने MT1 जे चे एए नेगेटिव रहे तो आ कंडिशन मा गेट जे चे अन्यानू जे जंक्षन चे ए पुटू लेयर जे चे एने बायस करेचे अने N1 ने पुटू निया वच्चेनू जे जंक्षन चे एने फॉर्ण बैस करीदेचे अने एथी करंड जे चे n3 p1 मा थैने N1 मा थाईने current एंटर करया छे अने आ जंग्षन ने forward बायस थवा ने कारणे ए N2 मा थी MT1 मा पाछो फ्लो थाई जाए छे आ गेट पल्स आपड़े केटलो आपयो छे सेम SCR नी जेम गेट पल्स नो current पल्स केटलो छे IG नी value केटली positive छे एना उपर थी depend थसे के आज ये power supply जे voltage आपयो छे forward voltage आपड़ो केटलो छे एना उपर ए trigger करशे जेटलो higher current पल्स हसे एटलो जो ओचा supply voltage पर track trigger थाई जशे अने ये कंड़क करवानू चालो करशे जो आपड़े gate टर्मिनल नी बैटरी change करी दहिए एटली के आपड़े नेगेटिव पल्स आपिए तो ए कंडिशन मां current कही रितना flow थाएचे आ कंडिशन मां पण gate नी आपड़े इन्या polarity change करी दहिएचे एटली के gate ने आपड़े नेगेटिव पल्स आपिएचे with respect to MT1 अन्या पण आ जंक्षन जे छे ए फोरवड बायस करवा मां आवेचे कोना थुरू के बई आ जे N4 अने P2 जे लेयर छे इन्या आपड़े ट्रिगर करी ने फोरवड कंड़क्शन मोड मां लावी दहिएचे इले current अन्या जे gate नो current जे छे N2 P2 अने N4 मां थाई ने flow थाई छे अन्या जे चार्ज भेगो थाई छे खासी मातरामा ए N1 P2 लेयर ने जे छे ए फोरवड बायस करी नाखे छे एना वच्चे नो जे जंक्षन अतों आने breakdown करी ने आमा थी MT2 मां थाई ने P1 मां थाई ने N1 मां थाई ने P2 थी N2 द्वारा MT1 मां current flow करावे छे next mode लेए MT2 ए MT1 ना सापिक्ष मां नेगेटिव छे एले हन्या आवे आपड़े आ बैटरी जे पावर सप्लाई हतों एनी डिरेक्षन चेंज करी दी दी एले current आ साइड थी flow थाशे MT1 थी MT2 मां थाई आमा पण पहला पहली mode A जे छे एमा आपड़े गेटर ने नेगेटिव पल्स आपिये छे with respect to MT1 एले जेम mode 1 हतो सेम ए रितना ज current flow थाशे पण current नी दिशा बदलाई जाशे बड़ाब current नी दिशा यहाँ थी change ती जाशे जे gate पल्स नो current जे हतो ए N2, P2, N4 मां थाईने flow थाशे औने जे main line current जे छे ए N2, P2 N2, P1 N3 मां थाईने MT2 मां flow थाशे छेला mode नी चर्चा खरी लेगे के जारे gate पल्स आपड़े positive आप्यों होए MT2, Terminal MT1 ना सापेक्ष मा negative छे, परण gate पल्स जे छे MT1 ना सापेक्ष मा positive छे, तो आ condition मा current gate current जे छे, ए N4, P2 N2 मां थाईने flow थाशे यहाँ एनी current ने दिशा बदलाई जाशे पर जे आपड़ों main line current जे छे track current जे छे IG IT MT1 मा थी N2 मा थाईने P2 मा थाईने N1, P1, N3 मा थाईने MT2 मा थाईने पाछो बैटरी मा आपड़ा पावर सोर्स मा पाछो जे छे आर इतना track मा थी current कंड़क करवा मा आवा चे तोर आ track नी खास्यत एटला माटे खुबज वधारे छे कारण के घणी जग्याए SCR एकलू बनने जग्याए काम करी शक्तू ना थी एक थी वधारे SCR नी जरू पड़ा चे अने एना बे अथवा वधू SCR वाप्रया हुए तो बनने ने अलग-अलग gate triggering circuit आपड़ा आपवी पड़ा चे अने एटला माटे वधारे SCR और वधारे gate triggering सरकीट नू उप्योग करी ने आपड़ा जयारे circuit ने कंट्रोल करिए त्यारे आपड़ी सरकीट मोटी थाई जयाए छे एनी जग्या है जयारे आपड़ी एकज SCR थी आ बद्धीच सरकीट नू common काम एकज कॉंपोनेंट मा करावी शक्ये छे एना gate ने पण आपड़े कोई पण ट्रिगर आपड़ी शक्ये छे आपड़ी आपड़ी आने पॉजेटिव ट्रिगर पण आपड़ी शक्ये छे एनी ने नेगेटिव ट्रिगर पण आ ट्रायक नी लाक्षानिकता जो जोई है SCR नी जैमाच छे पण जे SCR मां रिवर्स ब्लोकिंग मोड मां हतू एनी जग्याए रिवर्स बायास मां पण ट्रायक से मज फोरड बायास नी जैमाच काम करें छे आमाँ पण आपड़े गेट ट्रिगर क्यारे आपिये छे एना उपर थी डिपेंड थसे के पोजिट्रिव ट्रिगर आपड़े क्यारे आपिये छे एना उपर थी नक्की थसे किटला वोल्टेज पर किटला फोरवर्ड वोल्टेज पर आ ट्रायक जे छे एक करेंट कंड़क्त करवा लाक्षे रिवर्स मोड मां पांड जैरे MT2 टर्मिनल पॉजिटिव चे याने MT1 नेगेटिव चे त्यारे पांड सेम वस्तु थाए चे आपड़े गेट ट्रिगर ओछो आपयो होए तो ये वहला उच्छा सप्लाई वोल्टेज पर ट्रिगर था इने कंड़क्त करवान लाक्षे जो गेट ट्रिगर आपड़े करंड ओछो आपयो होए तो ये वधारे हायर वोल्टेज पर ट्रिगर थवानू चालू करशे ओके नेक्स्ट डिवाइस चे चे ये आपड़े भणी शू एचे डायक डायक एक प्रकार नों ट्रायक चे पर एमाँ गेट टर्मिनल होतो नती SCR नी आपड़े जियारे लाक्षानिकता जो ही थी त्यारे आपड़े एक फोरवड ब्रेक ओवर वोल्टेज नी चर्चा करी थी के गेट ट्रिगर न पन आपयो होए तो पन एक फोरवड वोल्टेज एवो लेवल पर आवी जाये छे के जियारे ए अटोमेटिकली वगर ग तो आपने गेट ट्रिगर आपये छे सेम आवस्तु आपड़े ट्रायक माँ थाये छे तो आभी लाक्षानिकता वाळू एक बिजु डिवाइस बनावाँ माँ आवे छे अन्ने ए चे डायक डायक ए पन बिडिरेक्शनल डिवाईस छे स्विचिंग डिवाईस चे पन एमा गेट ट्रिगर होतो नथी ट्रायक ना टर्मिनल मा थी गेट टर्मिनल काडी नाखो तो ए डायक बनी जाए छे अने एनो जे forward break over voltage छे एना पर जियारे forward voltage पहुँची जाए त्यारे ए अटोमेटिकली forward conducting mode मा आवी जाए छे त्या सुधी ए forward blocking mode मा रहा छे आनी रचना एकदम ट्रायक नी सिमिलर रच छे पण जे ट्रायक नो गेट टर्मिनल एक्स्ट्रा N3 साथे कनेक करीने लगावा मा आवतो हतो ए आमा आवतो नथी N1, P1, N2, P2 अने N3 लेयर होय छे N4 जे लेयर हतो जे ट्रायक मा गेट टर्मिनल बनतो हतो ए डायक मा होतो नथी डायक नो सिम्बॉल पण एवोच छे न्या बे डायोड जे छे पण गेट टर्मिनल न होवाने कारणे न्या गेट टर्मिनल तरिके गेट एक टर्मिनल दर्शावामा आवतो नथी बे ऑपरेटिंग मोड्स चे सेम ट्रायक नी जे मज पण ए फोरोड ब्रेक ओवर वोल्टेज पर जारे इन्पूट सप्लाई पहुँचे चे त्यारे ये अटोमेटिकली ट्रिगर थाई जाए चे येने गेट ट्रिगर आपफामा आउतो जो MT1 टर्मिनल पॉजेटिव होए MT2 ना कमपेरिजन मा तो फोरोड ब्रेक ओवर वोल्टेज सुधी MT1 नो वोल्टेज पहुची जाए त्या सुधी ए ब्लॉक करे चे अने ए पची एना थी हायर वोल्टेज थाए त्यारे ए P1, N2, P2, N3 मा थी करंट ने फ्लो थवा देचे जो MT1 टर्मिनल आपणे नेगेटिव राख्यो होए अने MT2 टर्मिनल आपणे पॉजिटिव राख्यो होए तो करंट P2, N2, P1, N1 मा थी थाए ने फ्लो थाए चे पण ए भी फोरड रिवर्स ब्रेक ओवर वोल्टेज सुधी पहुंच या पचीज आज जे छे डायक नी वी आई केरेक्टरिस्टिक छे वोल्टेज करंट कर्फ अन्या कोईज गेट ट्रिगर आवतो नथी ट्रायक नी जेम के SCR नी जेम पण SCR ना ब्रेक ओवर वोल्टेज नी जेम जेम जेरे फोरड बायस मा पण ज्या सुधी ब्रेक ओवर वोल्टेज न थाए त्या सुधी ये रिवर्स बायस नी जेम काम करे छे इतले ब्लोकिंग स्टेट मा रहे छे अन्य पछी एना करता वधारे वोल्टेज आवे त्यारे एक कंडग करवानू चालू करी दे छे अन्य एना एक्रोस नों वोल्टेज घटी जाए छे अन्य करंट वधवा लागया छे सेम ए रितना जारे MT2 टर्मिनल पोजेटी होए ने MT1 टर्मिनल नेगेटी होए त्यारे पन सेम एज रितनू काम हेमा थाए छे ब्रेक ओर वोल्टेज चुदी ए ब्लॉकिंग मोड मा रहे छे ने ब्रेक ओर थी वधारे वोल्टेज आवे कि तरत एक कंडग्शन चालू करे छे एना एक्रोस वोल्टेज घटी जाए छे अन्य करंट रिवर्स डिरेक्शन मा फ्लो थाए छे अवे नेक्स्ट जे डिवाइस चे एछे यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर एडले के यू जे टी यू जे टी जे चे ए एसी आर अने ट्रायक जेवा डिवाइस इस ने ट्रिगर करवा माटे खास उप्योग मा लेवा मा आवे छे जे एसी पावर सप्लाय आपफामा आवतो होए जेने आपने रेक्टिफाय करीने डी सी पावर संप्लाय मेडव ये छे अथवा एसी मोटर्स चला विये छे जेनों पावर आपने कंट्रोल करिये छे SCR थो तो एवा समय एन्हे AC सिग्नल एटले के 24 फ्रिक्वेंसी वाड़ी सिग्नल होए एनो पॉजिटिव नेगेटिव साइकल 24 फ्रिक्वेंसी पर 24 टाइम पर आवतो रहतो हो है यहां आपने 230 वोल्ट AC वोल्टिज सप्लाई जी आपड़ा घरमा आवया छे इनी चर्चा कर तो 230 वोल्ट AC सप्लाई एक सेकेंड मां 50 वखत पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव साइकल आवया करे छे तो ए दरेक साइकल ने आपड़े अलग-अलग ट्रिगर आपता न थी एना मांटे एक ट्रिगरिंग सर्कीट बेसाड़ी देवा मां आवया छे कि जे ऑटोमेटिक स्विचिंग करया करे गेट पल्स प्रोवाइड करया करे तो एना मांटे यू जे टी नामनू एक डिवाइस यूस करवा मां आवया छे जेने केवाई छे यूनी जंक्षन ट्रांजिस्टर यूनी जंक्षन ट्रांजिस्टर नों सिंबॉल किंक आरितना छे एमा त्रॉन टर्मिनल जे छे एचे बीवन बेज वन बीटू बेज टू अने त्रीजू छे एमिटर ई आनो नाम अने काम FET एटले के फिल्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर ना सिमिलर छे अने थोड़ुक सिमिलर बाइपोलर जंक्षन ट्रांजिस्टर ना जेम पन छे एटले आना टर्मिनल्स पन एरितना नाम आपेला छे E for emitter जेम BJT मा होतू अने बेज B1 अने B2 जेम BJT मा होतू पन सिम्बॉल अने कंस्ट्रक्षन येनों वर्किंग प्रमाणे जे छे ये FET प्रमाणे छे FET मा सीधी स्ट्रेट लाइन आवती होती एरो बराबर पन अन्या UJT मा एरो अन्या उपर थी B2 टर्मिनल थी सेंटर तरफ आवे छे एनों कंस्ट्रक्षन जो ये तो एक चैनल होय छे N टाइप माटीरियल नी एक चैनल होय छे N टाइप माटीरियल नों एक आको व्लोक होय छे अन्या उपर ना साइड बेज 2 टर्मिनल थी नजीक नी साइड वच्चे थी थोडुक उपर एक नानो पी टाइप माटीरियल नों एक ड्रॉप मुकवा माँ आवे छे जिया पी टाइप डिफ्यूजन करवा माँ आवे छे अन्या आ पी अन्या टाइप माटीरियल नों एक जंक्षन बने छे जे पी टाइप माटीरियल छे एए एमिटर टर्मिनल बने छे अन्या टाइप माटीरियल माँ जे एमिटर साइड नों छे ए बेज 2 बने छे अन्या जे दूर नों टर्मिनल छे ए बेज 1 बने छे आ जंक्षन जे चे एक टर्मिनल थी नजी कनि एक टर्मिनल थी दूर राखवामा आवे चे एना कारणे resistance ना वे भागला पड़ये चे लाकर जे någonting टाइप नी चे नल छे एना रेजिस्टंस ना वे भागला पड़वामा भागला पड़ये औने उपरनू भागला हो जो जए छे ए low resistance रहे छे औने नीचेनो भागनू जो रेजिस्टंस भहे छे ए डायोड ने आपणे एमिटर माँ थी किटलो सप्लाय आपिए चे, किटलो करंट आपिए चे एना उपर थी एनू रिजिस्टन्स चेंज थाए चे युनी जंक्षन ट्रांजिस्टर नू खासियत ए चे कि ए रिवर्स रिजिस्टन्स आपे चे ए अपड़ी एनी केरेक्टरिस्ट्रिक माँ जो इशू रिवर्स रिजिस्टन्स अथवा नेगेटिव रिजिस्टन्स रिजियन एनू खासियत चे युजेट इनू वर्किंग जारे आपणे वाद करिए एमिटर करंट जो आपणे नेगेटिव आपे होए तो जलेके B2 टर्मिनल ना, B2 टर्मिनल ना सापेक्षमा एनो टर्मिनल लोवर वल्टेज होए तो ये करंट उन्दो फ्लो थाई चे पन जारे जेवो टर्मिनल माथी वल्टेज पॉजिटिव थाई जाए एमिटर माथी आपणे हायर वल्टेज आपिए के थोड़ाक टाइम सुदिए कट ओफ रहे चे अने जे वो पी एन जंक्षन डायोड एनो फोरवड बायस थाई जाए के तरत एमाथी करंट फ्लो थवा लागया चे पन आ करंट एर इतना फ्लो थाई चे के ए चेनल ने रिवर्स बायस करेलू होए त्यारे एना आगल जे चार्ज भेगो थायो चे ए चार्ज ने जल्दी थी ओड़ंगी शक्तू नथी अने एटला माटे जेम जेम आपणे एमिटर वोल्टेज वधा रिए त्यारे अन्या एक रिवर्स ब्लोकिंग एरिया बने चे अन्य एटले ज एनू रिजिस्टन्स वधी जाये चे अन्य रिजिस्टन्स वधवाने कारणे एनू वोल्टेज वधे चे पां करंट गटे चे जो आपणे वोल्टेज घटाडी देए तो करंट आटोमेटिकली वधवा लागे चे एले पॉइंट ए तरफ आगण वधाचे अन्य वोल्टेज वधारी एमिटर नो तो ऑटोमेटिकली वैली पॉइंट तरफ जाये चे अन्य करंट गटे चे वैली पॉइंट थी वधारे जो वोल्टेज आपवा मा आवे तो ए जंग्षन नो ब्रेकडाउन थाये चे अने नौर्मल पी एन जंक्षन डायोड नी जेम एमा सेचुरेट थाई ने करहाई करंट फ्लो थवा लागया छे आना काराणे रिवर्स नेगेटिव रेजिस्टन्स ना काराणे एमा ट्रिगर पल्स जनरेट थाई छे अने आ ट्रिगर पल्स जे आपड़े बीवन टर्मिनल मा थी SCR ना गेट टर्मिनल सुधी पहुंचाड़ी शक्किये छे जियारे आपड़े मोटर अथवा रेक्टिफायर जिवा पावर कंट्रोल डिवाइसिस मां आपड़े SCR नो उप्योग करता हुई ये त्यारे चोकस वोल्टेज नो चोकस करंट नो चार्ज ट्रिगर आपपानू रहाए छे अने एनी एक चोकस फ्रिक्वेंसी होई छे तो एना माटे UJT नो ऑसिलेटर तरीके उप्योग करवा माँ आवे छे अने एना ऑसिलेटर तरीके उप्योग करवा माटे कैपैसिटर अने त्राण रेजिस्टर नो उप्योग लेवा माँ आवे छे बे रेजिस्टन्स जे छे ए एने बेस चैनल ने फिक्स पावर सप्लाई आपवा माटे यूस थाए छे अने त्रीजो जे रेजिस्टन्स छे एक कैपैसिटर नी साथे मडी ने चार्ज डिस्चार्ज साइकल बनावी ने एने एक चोकस फ्रिक्वेंसी नी ट्रिगर आपए छे जे ट्रिगर माथी चार्ज पल्स यूजेटिक रिलाक्सेशन ओसिलेटर आवे रितना बनावे छे अने आ चार्ज पर चौकस फ्रिक्वेंसी नी होय छे कि जे एने चौकस टाइम पर AC सिग्नल आवती होय त्यारे SCR ने ट्रिगर करे छे अने ये प्रमाणे आउट्पुट पावर जे छे आउट्पुट करन्ट एनोर थी केथोन माथी जे फ्लो थे रियो छे एक कंट्रोल थाई छे अने आपड़ी जे मोटर रथवा जे लोड लगावे होय रेक्टिफायर लगावी होय एनों आउट्पुट का पावर आपने आपने थाइरिस्टर फेमिली कॉम्पोनेंट्स कहिए छे एनों एक खुबज बोलो वर्ग छे जमा घणा बदा आलग अलग प्रकार ना डिवाइसीस आवेला छे पन सोथी वधारे प्रक्यात सोथी वधारे वप्राता जे डिवाइसीस छे ए आछे SCR, DIAG, TRIAC, अने UJT. आमनों उप्योग आपडे automation मा अने industrial applications मा खास करिये छे. आगर आपडे industrial automation विशेज आपडे जारे मूटी सर्क्किट्स नो उप्योग करी शूं अथवा एलेक्ट्रीकल एसी सर्क्किट्स मर्यायध के तुर कांत।